ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। देवशयनी एकादशी के बारे में आज बात करेंगे। आपको सबसे पहले बताएंगे कुछ विधि होती है पूजा में, ekadashi के कुछ गलतियां नहीं करनी होती हैं और कुछ तरीका होता है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है, वो बताएंगे। साथ ही साथ इस साल का शुभ मुहूर्त बताएंगे कि 9 तारीख को है या फिर 10 तारीख को है ekadashi की तिथि जो है, और थोड़ी सी इसकी महत्ता बताएंगे। महत्ता तो पहले जान लीजिए, क्योंकि महत्व तो यही है सबसे बड़ा कि आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है। और सबसे बड़ी बात कि ekadashi का व्रत करेंगे तो आपका काया जो है वो निरोग हो जाता है। ये साइंस भी कहता है, हमारा धर्मशास्त्र भी कहता है। साइंस भी कहता है कि अगर आप आ, साल की 24 ekadashi करेंगे तो आपको कैंसर होने के चांसेस 80% तक कम हो जाएंगे। ठीक ऐसे ही हमारी धार्मिक जो पुस्तकें हैं, जो मान्यता है, वो भी यही कहती है कि आप जो है निरोगी काया पाते हैं तो स्वस्थ रहेंगे आप। बेसिकली बेसिकली आपका लीवर फंक्शन से लेकर के बॉडी के सारे फंक्शंस जो है वो सही से कार्य करेंगे। तो इसीलिए ekadashi का व्रत जरूर करना चाहिए। आइए जानते हैं सबसे पहले देवशयनी एकादशी के बारे में कुछ नियम। सबसे पहली बात तो ekadashi के दिन चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। जी हाँ, ekadashi के दिन चावल का आप व्रत रहें या ना रहें, चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। देवशयनी एकादशी का व्रत करने के लिए आपको उस दिन सुबह सुबह उठ करके स्नान ध्यान कर करके साफ कपड़ा पहनिए, या तो नया कपड़ा पहन लीजिए या फिर बिल्कुल साफ कोई किया हुआ पहले से साफ कर लीजिए कपड़ा और उसको रखिए, उस दिन पहनिए। इसके बाद ईशान कोण में लाल सूती कपड़े पर भगवान विष्णु की मूर्ति रख दीजिए। भगवान गणेश और भगवान विष्णु जी की मूर्ति पर गंगा जल छिड़क करके उन्हें तिलक लगाइएगा। इसके बाद भगवान की तस्वीर पर फूल और खीर चढ़ाइएगा, खीर पसंद है इनको। इसके बाद दिए दीपक जला करके, यानी कि घी का दीपक जला सके तो, तेल का दीपक जला सके तो दीपक जलाइएगा। भगवान विष्णु का आवाहन कीजिएगा, उनकी आरती गाइएगा। पूजा होने के बाद प्रसाद का वितरण कीजिएगा। इसके बाद ध्यान रखिएगा, सात्विक भोजन कीजिएगा। उस दिन किसी भी प्रकार का मांसाहार या फिर तामसिक भोजन मत कीजिएगा। प्याज लहसुन का सेवन भी उस दिन ना करें तो बेहतर होगा। बचे हुए भोजन को उस दिन घर के दक्षिण कोने में फेंक दीजिए। इस तरीके से देवशयनी एकादशी का व्रत करने से पाप कर्म जो हैं वो मिट जाते हैं। इस दिन भगवान विष्णु का जप मंत्र जरूर करना चाहिए। ओम विष्णवे नमः मंत्र का जप जरूर करना चाहिए। एक बात ध्यान रखिए कि ये कथा तो हम आपको बाद में बताएंगे। सबसे पहले समझिए कि जो ये देवशयनी एकादशी है, इसमें भगवान विष्णु जो है राजा बलि के पास ही शेषनाग की सैया पर चले जाते हैं सोने के लिए, और 4 महीने की उनकी जो है शयन की अवस्था होती है और इस अवधि में कोई भी शुभ कार्य नहीं होता है, जैसे कि शादी वगैरह का कार्यक्रम जो है वो ठप हो जाएगा इसके बाद से। अब कब है ekadashi का व्रत ये समझ लीजिए, 9 को या फिर 10 को। और ये कन्फ्यूजन क्यों है, तो 9 तारीख को ही ekadashi का जो तिथि है वो आरंभ हो जाएगा संध्या में 4 बजे के बाद से। लेकिन अब 9 को व्रत नहीं रहना है, रहना 10 को है। ये कन्फ्यूजन क्यों है? तो दरअसल हमारा शास्त्र जो है वो उदया तिथि को मान्य मानता है। उदय हो रहा हो सूर्य, उस समय पर वो तिथि होनी चाहिए और ये होगा 10 तारीख को। 10 तारीख को ekadashi की तिथि रहेगी सूर्योदय के समय पर, इसीलिए 10 तारीख को मान्य होगा। तो 10 तारीख को ekadashi का व्रत करें, 11 को उसका पारण करें, बहुत अच्छा रहेगा। और भगवान विष्णु आपके जीवन में जो भी आपकी कामनाएं हैं, इच्छाएं हैं, उसकी पूर्ति करेंगे, मोक्ष की प्राप्ति होगी, निरोगी काया पाएंगे और स्वास्थ्य आपके फैमिली का आपका ठीक रहेगा। तो आपके घर के पैसे भी बचेंगे, कठिनाइयाँ भी बचेंगी और काम भी अच्छे से कर पाएंगे, तो सफलता भी मिलेगी। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये ekadashi का व्रत करें, खुश रहें, आनंद में रहें और एक बार प्रेम से कमेंट में ज़रूर लिखें ओम विष्णवे नमः। चूँकि भगवान विष्णु का और लक्ष्मी जी का दिन है तो भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी को ज़रूर विश कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगती है, वीडियो कैसी लगती है। आपका कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल होता है। आप अपनी राय ज़रूर दीजिए कि आगे और कैसे वीडियो आप इस चैनल पर चाहते हैं और कौन से व्रत त्यौहार के बारे में जानना चाहते हैं या कौन सी धार्मिक कथा के बारे में जानना चाहते हैं, ज़रूर बताइए। हम कोशिश करेंगे कि आपके उस आ, कमेंट पर रिप्लाई करते हुए वीडियो ज़रूर लेकर के आएँ। फिलहाल आज की वीडियो आपके लिए रही, ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो हम लेकर के आते रहते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। आप देख रहे हैं jeevanraksha चैनल। फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रेम से बोलें ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।